सभी को नमस्कार। नवीन प्रकाशनों की कड़ी में गुजराती भाषा में प्रकाशित तीन पुस्तकें मेरे सामने हैं। तीनों संस्कृत साहित्य से संबंधित हैं और संस्कृत के अध्येताओं के लिए, प्राकृत के अध्येताओं के लिए भी संस्कृत साहित्य और प्राकृत साहित्य के जिज्ञासुओं और अध्येताओं के लिए बहुत उपयोगी हैं। पहली पुस्तक हाल की गाहासत्तसई का गुजराती अनुवाद है। हालनी गाहासत्तसई इस नाम से 2023 में यह प्रकाशित हुआ है और संवाद प्रकाशन राजलक्ष्मी सोसाइटी, जूना पादरा रोड, बड़ोदरा से यह मुद्रित होकर के प्रकाशित हुआ है। चार मई को संस्कृत के विश्व विश्रुत विद्वान स्वर्गीय प्रोफेसर राजेंद्र नानावटी के स्मृति ग्रंथ का लोकार्पण हुआ। अभिराज राजेंद्र यशोभूषणम, अभिराज नहीं, राजेंद्र यशोभूषणम इस नाम से जो उनका काव्यशास्त्र पर, साहित्य शास्त्र और सौंदर्य शास्त्र पर केंद्रित स्मृति ग्रंथ है, उसका लोकार्पण हुआ और उसी के साथ हालनी गाहा हालनी गाहासत्तसई का यह अनुवाद लोकार्पित किया गया। इसमें गुजराती के प्रख्यात साहित्यकार और कविता के मर्मज्ञ अध्येता सीतांशु यशश्चंद्र की भूमिका है। राजेंद्र नानावटी, आपण विद्या जगतो एक अनोखो हिमगिरी, इस शीर्षक से उन्होंने सुंदर ढंग से राजेंद्र नानावटी के दीर्घकालिक सानिध्य के अपने अनुभवों को संजोते हुए आकलन किया है अपने मित्र, अपने अभिन्न मित्र राजेंद्र नानावटी के जीवन, कृतित्व और साहित्य को उनके योगदान का। हाल की गाहासत्तसई के अनेक अनुवाद भारतीय भाषाओं में प्राप्त होते हैं। हिंदी में विश्वविख्यात दार्शनिक, प्राचीन भारतीय साहित्य और संस्कृति के मर्मज्ञ अध्येता और संस्कृत के भी सुकवि गोविंद चंद्र पांडे, उनका हिंदी अनु, हिंदी अनुवाद है। वह अनुवाद समझ छंद में है। गाथा छंद की जो संरचना है, तदनुरूप हिंदी अनुवाद पांडे जी ने किया है। एक अच्छा पठनीय अनुवाद जगन्नाथ पाठक का है, विशद टिप्पणियों सहित, संस्कृत छाया सहित, जो अध्येताओं के लिए बहुत उपयोगी है। वह हाल की गाहा सतसई का हिंदी पाठकों के लिए सुलभ है। अंग्रेज़ी अनुवाद भी मिलते हैं, संस्कृत में भी छाया के साथ संस्कृत अनुवाद किया। भट्ट मथुरानाथ शास्त्री ने संपूर्ण गाहा सतसई का। इस प्रकार से सभी प्रमुख भारतीय भाषाओं में गाहा सतसई के अनुवाद हुए। गुजराती में यह अनुवाद है। राजेन्द्र नाणावटी ने बहुत मनोयोग से किया है और पाली प्राकृत और संस्कृत तीनों भाषाओं में उनकी समान गति थी। यह अनुवाद समझ छंद में किया गया है। जो गाथा का छंद है, उसी को गुजराती अनुवाद में उसी की लय, उसी की संरचना को स्वीकार करते हुए उस छंद में ही गुजराती अनुवाद किया है। और अनुवाद की विशेषता यह है कि गाहा सतसई के मूल का स्वारस्य पढ़ते हुए होता है। यह मुझे इसके लोकार्पण के समय श्री सीतांशु यशश्चंद्र ने इसकी अनेक गाथाओं का जो पाठ किया, उससे अनुभव हुआ कि किस प्रकार से न केवल गाहा छंद की जो लय है और सौंदर्य है उसका, उसको अपने छंद में उन्होंने उसी तरह से उतारा, मूल गाथाओं के भावों को भी अविकल रूप में उसके साथ उन्होंने राजेन्द्र नाणावटी ने प्रस्तुत किया है। यह उनकी, उनके दिवंगमन के पश्चात यह प्रकाशित हुआ है और उनके परिजनों, स्वजनों, परिवारजनों को बधाई दी जानी चाहिए कि उन्होंने एक अच्छी पुस्तक जिसकी की आवश्यकता थी उसका प्रकाशन, डॉक्टर राजेन्द्र नाणावटी की इस पुस्तक का प्रकाशन किया। दूसरी बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक मेरे सामने है, संस्कृत के जाने माने विद्वान श्री विजय भाई पण्ड्या का वाल्मीकि रामायण का गुजराती अनुवाद है। इस।
इसके पाँच खंड प्रकाशित हुए हैं, जिनमें बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड और सुंदर कांड, ये पाँचों कांडों का गुजराती अनुवाद है। इसकी कतिपय दुर्लभ विशेषताएँ हैं। यह अनुवाद ओरिएंटल इंस्टीट्यूट बड़ोदरा से प्रकाशित वाल्मीकि रामायण का जो समीक्षित पाठ संस्करण है, उसके पाठ को स्वीकार करके और किया गया है। वाल्मीकि रामायण के अनेक अनुवाद विश्व की भाषाओं में हैं, लेकिन अंग्रेज़ी को छोड़ करके जो क्रिटिकल एडिशन जिसको कहा जाता है, समीक्षित पाठ वाला संस्करण, जो कि प्रामाणिक पाठ माना जाना, माना जाता है वाल्मीकि रामायण का, और जो अन्य संस्करण प्रकाशित हैं उनमें प्रक्षिप्तांश कहीं कहीं ले लिए गए हैं, पाठ पर विचार किए बिना स्वीकार कर लिए गए हैं। गीता प्रेस गोरखपुर के संस्करण में, दाक्षिणात्य संस्करण के अनेक अध्यायों में कुछ कुछ श्लोक जोड़ लिए गए हैं। कारण नहीं दिया गया है कि यदि ये प्रक्षिप्त हैं तो प्रक्षिप्त क्यों हैं और यदि ये स्वीकार्य हैं तो स्वीकार्य क्यों हैं। ये तो समीक्षित पाठ की प्रणाली से भिन्न स्वैराचार पूर्वक संस्करण तैयार करने की प्रणाली हो सकती है। ये जो समीक्षित पाठ वाला संस्करण है, इसका अंग्रेज़ी को छोड़ करके अन्य किसी भाषा में अभी तक अनुवाद प्राप्त नहीं था और गुजराती को यह श्रेय प्रदान किया आचार्य विजय भाई पण्ड्या ने कि उसमें इस पाठ का पहला अनुवाद प्रस्तुत हुआ है। अनुवाद किया जा चुका है पाँच खंडों में, पाँच खंड उसके प्रकाशित हैं, शेष दो खंड भी शीघ्र ही प्रस्तुत होंगे, यह हम पूरी आशा करते हैं। प्रत्येक खंड के साथ विशद भूमिका है, विशेष रूप से बालकांड जो प्रथम खंड है उसके साथ जो भूमिका है, सौ से अधिक पृष्ठों की भूमिका है। और अन्यथा भी विजय भाई पण्ड्या रामायण पर अपने अध्ययन के लिए जाने जाते हैं। हरमन जाकोबी की रामायण पर जो पुस्तक है उसका भी अनुवाद कर चुके हैं और अनेक वर्षों से वे रामायण को लेकर के अध्ययन, चिंतन, मनन करते आ रहे हैं। प्रकाशन उनके इस क्षेत्र में सुविदित हैं। यह भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसके भूमिका के परिशिष्ट में वाल्मीकि रामायण के बालकांड की सूक्तियों का संकलन भी प्रस्तुत किया गया है। भूमिका में इस समीक्षित पाठ को लेकर के अनेक विषयों पर महत्वपूर्ण विमर्श है। रामायण कथा की जो रमणीयता है, रम्या रामायणी कथा, इस शीर्षक से उस पर विचार है प्रस्तावना के अनंतर। संस्कृत साहित्य में रामायण इस शीर्षक के अंतर्गत संस्कृत साहित्य में वैदिक काल से लगा करके पुराणों, महाभारत, हरिवंश पुराण, बृहन नारदीय पुराण तथा अन्य पुराण, उनमें जो राम कथा का स्वरूप है, अन्य जो संस्कृत की रामायण है, रामायण ग्रंथ हैं, उनमें जो राम कथा है, उस पर विचार करते हुए और तुलसी के रामचरितमानस का भी उल्लेख करते हुए वाल्मीकि रामायण में जो राम कथा का वैशिष्ट्य है, उस पर विचार किया गया है। आदि कवि वाल्मीकि का परिचय दिया गया है, उनके रचनाकाल पर विचार किया गया है। इतिहास ऐतिहासिकता इस शीर्षक के अंतर्गत रामायण की आधार सामग्री पर उन्होंने विचार किया है, उसकी प्राचीन परंपरा जो राम कथा की है, उस पर प्रकाश डाला गया है। रामायण, रामायणनु साहित्य स्वरूप इस शीर्षक के अंतर्गत जो काव्य सौंदर्य है और काव्यशास्त्र की दृष्टि से जो राम कथा की विधा है, रामायण की विधा है, उस पर विचार किया गया है। रामायण में मुख्य प्रक्षेपों इस शीर्षक के अंतर्गत रामायण के प्रक्षिप्तांशों पर विचार किया गया है। फिर बालकांड का कथासार देते हुए समीक्षित पाठ की समस्याओं पर विचार करते हुए भूमिका में इतने विषयों पर चर्चा अनुवादक श्री पंड्या जी ने की है और उसके अनंतर मूल संस्कृत पाठ के साथ गुजराती अनुवाद प्रत्येक पृष्ठ पर बाईं ओर मूल संस्कृत पाठ और दाहिनी ओर गुजराती अनुवाद के साथ बालकांड का तथा अन्य खंडों में शेष कांडों का अनुवाद प्रस्तुत किया गया है और बालकांड की जो विषय सूची है उसको अनुक्रम के साथ प्रस्तुत करते हुए इस पुस्तक में अनुवाद प्रस्तुत किया गया है। अंग्रेज़ी अनुवाद का भी परामर्श जो रॉबर्ट गोल्डमान तथा अन्य विद्वानों ने किया है समीक्षित पाठ का, उसका भी हवाला यथावसर विजय भाई पण्ड्या ने दिया है। यह पुस्तक पाँच खंड इसके 2022 में प्रकाशित हैं और पार्श्व पब्लिकेशन अहमदाबाद से यह प्रकाशित हुई है।
रामायण के प्रख्यात प्रवचनकर्ता संत सुविश्रुत विभूति मुरारी बापू को यह समर्पित की गई है। सुंदर श्लोक मुरारी बापू के लिए आचार्य विजय भाई पंड्या ने लिखा है। मुरारी गिरि संभूता, राम सागर गामिनी, मानसी सुकथा गंगा, उनाति भुवनत्रयम। और इसका गुजराती अनुवाद भी दे दिया गया है ताकि गुजराती के पाठक समझ सकें कि संस्कृत का विद्वान रामकथा के एक प्रवचनकार के संबंध में क्या भाव रखता है। यह अनेक वर्षों के अथक परिश्रम से तैयार की गई पुस्तक है और रामायण संबंधी जो अनेक जटिल समस्याएँ हैं, उनसे भी यह पुस्तक हमारा साक्षात्कार कराती है। विशेष रूप से संस्कृत साहित्य में जो रामायण की परंपरा है, उसके अंतर्गत अनेक ऐसी अज्ञात कृतियों का उल्लेख विजय भाई पंड्या ने किया है, जिन पर जानकारी प्रायः सामान्य पाठकों को नहीं है। जो संस्कृत साहित्य के अध्येता और अधीति विद्वान हैं, उनको इन कृतियों का परिचय है। सोमेश्वर का उल्लाग राघव है, सुभट का दूतांगद है, ये अच्छी नाट्य कृतियाँ हैं, प्रसिद्ध नाट्य कृतियाँ हैं, पर सामान्य पाठकों को इनमें कितनी नई कल्पनाएँ की गई हैं रामकथा को लेकर के और क्या अपने समय में रामकथा को किस प्रकार से रूप दिया गया है, इस पर रामकथा के जो अनुरागी हैं उनको जानकारी प्राय नहीं होती है। और विशेष रूप से जो जिस महत्वपूर्ण बिंदु पर पंड्या जी ने ध्यान खींचा है और मेरे द्वारा भी उस पर चर्चा की गई है और मैं उसको एक दृष्टि से अनुचित भी मानता हूँ, वह रामकथा में माधुर्य भक्ति का आरोपण है और कृष्ण लीला के अभिप्रायों का रामकथा पर आरोपण है। यह भुशुंडी रामायण में, आनंद रामायण में, ये जो परवर्ती रामायण है, संस्कृत में लिखी गई है, पर उनमें जो कृष्ण कथा और कृष्ण लीलाओं की लोकप्रियता को देख करके राम कथा को तदनुसार लोकप्रिय बनाने के लिए उनको जो रास रचाते हुए चित्रित किया गया है, यह उचित नहीं है। और उसमें अनेक स्थानों पर सारी मर्यादाएँ लांग करके राम का चरित्र प्रस्तुत किया गया है। वो उस तत्त संप्रदाय की रामायण हैं, अन्यथा वे बहुत ही अग्राह्य हैं। रामकथा का जो स्वरूप उस उनमें प्रस्तुत किया गया है, राम की एक मर्यादा है और वे मर्यादा पुरुषोत्तम हैं जो वाल्मीकि ने जिस रूप में उनका चित्रण किया गया है, उसके साथ में किसी संप्रदाय विशेष के आग्रह से कोई छेड़छाड़ की जाती है तो बहुत विचारणीय है।
विश्व में भी रामायण का प्रसार हुआ थाईलैंड में, अन्य देशों में, लेकिन प्रायः इस तरह की छेड़छाड़ राम के चरित्र के साथ वहाँ नहीं की जाती है। इसलिए यह विचारणीय हो जाता है। एक दूसरा बिंदु जो इस भूमिका में विजय विजय भाई पंड्या जी ने विचारित किया है, वह रामकथा के प्रतीकों पर विचार है। और रामायण के प्रतीकात्मक स्वरूप पर विचार पहले भी होता आया है और जो प्रवचनकार हैं वो भी इस पर विचार करते रहे हैं। मानस पीयूष उसका सुप्रसिद्ध ग्रंथ है, कई खंडों में प्रकाशित है, वह घर घर में पढ़ा भी जाता रहा है। पर आनंद रामायण में रामकथा के प्रतीकों पर विचार किया गया है। इसलिए यह कहना जाकोबी या किसी अन्य विदेशी विद्वान का कि 19वीं शताब्दी तक रामायण के प्रतीक प्रतीकात्मक स्वरूप पर विचार नहीं किया गया और यूरोप के किसी विद्वान ने इसके प्रतीकात्मक स्वरूप पर विचार पहली बार किया, यह उचित प्रतीत नहीं होता है। इस प्रकार से इस भूमिका में राम कथा के अनेक महत्वपूर्ण बिंदुओं पर सुधी पाठकों का ध्यान आकर्षित किया गया है और यह एक योग्य विद्वान के द्वारा निष्ठापूर्वक किया गया सराहनीय कार्य है। तीसरी पुस्तक जो गुजराती की मेरे सामने है, उसका शीर्षक है ભારતના રાષ્ટ્રપતિ દ્વારા પુરસ્કૃત ગુજરાતના સંસ્કૃત વિદ્વાનો જીવન અને પ્રદાન। इसके संपादक मणिभाई प्रजापति, डॉक्टर समीर प्रजापति और डॉक्टर हेमराज भाई पटेल हैं। मणिभाई प्रजापति इस प्रकार के अनेक कार्य अपने संपादन में पूर्व में प्रस्तुत कर चुके हैं। वे संस्कृत के विद्वान के रूप में नहीं जाने जाते हैं, यद्यपि वे संस्कृतज्ञ हैं और संस्कृत के अध्येता भी हैं, पर वे एक तकनीकी विश्वविद्यालय में, एक तकनीकी विभाग में अन्य प्रकार के कार्य में संलग्न हैं, पर वे संस्कृत में अपनी रुचि के कारण निष्ठापूर्वक संस्कृत सेवा के कार्य विशेष रूप से संपादन के द्वारा करते रहे हैं। प्रोफेसर हंसाबेन भिंडोचा अभिवादन समिति की अभिवादन समिति गांधीनगर से 2022 में यह पुस्तक प्रकाशित की गई है। यह विशालकाय मोटा ग्रंथ है। इसमें गुजरात के उन संस्कृत के विद्वानों का जीवन और कर्तृत्व विचार का विषय बनाया गया है, जिनको राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यद्यपि यह अपने आप में एक मानदंड नहीं हो सकता है कि जिसे राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है वही श्रेष्ठ विद्वान है और जिसे नहीं मिला है वह संस्कृत का श्रेष्ठ विद्वान नहीं है। पर राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए एक चयन प्रक्रिया होती है और भारत भर के श्रेष्ठ विद्वानों का ही चयन उसमें अभी तक किया जाता रहा है। यह अलग बात है कि अब दुर्भाग्य से सारी प्रक्रिया पता नहीं किस प्रपंच में फंसी हुई है और यह अत्यंत विचारणीय बात है। पर मणिभाई प्रजापति ने चार साल पहले तक आरंभ से लगाकर गुजरात के जितने विद्वानों को राष्ट्रपति सम्मान प्रदान किया गया, उनका बड़े परिश्रम से जीवन वृत्त एकत्र किया, उसका, उनका परिचय दिया गया है और उनके जीवन और कर्तृत्व, उनके अवदान पर विचार उन्होंने किया है। इसमें संपादकी मणिभाई प्रजापति का है, उसके पश्चात डॉक्टर अरुणोदय जानी, जो 1921 से 2003 तक उनका जीवन काल है, उनके सुपुत्र जयदेव जानी के द्वारा उन पर आलेख है। फिर चेतन जोशी के द्वारा अंबाराम जोशी, जिनका उन्नीस से 2019 तक जीवन काल है, उनका परिचय दिया गया है। पद्मश्री डॉक्टर ईस्टर बेन सालोमन बड़ी विदुषी रही हैं, भारतीय दर्शन की मर्मज्ञ अध्येत्री रही हैं। 1927 से 2005 तक उनका जीवन काल है। सुचिता मेहता के द्वारा उन पर आलेख लिखा गया है। कृष्ण शंकर शास्त्री 1915 से 2002 तक उनका काल है। किशोर जोशी का उन पर आलेख है। डॉक्टर गौतम पटेल जाने माने विद्वान हैं, ये तो हमारे बीच मौजूद हैं। उन्नीस में उनका जन्म हुआ। उन पर डॉक्टर हर्षदेव माधव और डॉक्टर रविंद्र खांडवाला, इन दो विद्वानों का आलेख है। और मणिभाई मणिभाई प्रजापति का एक अलग से आलेख भी गौतम पटेल पर है।
जयप्रकाश नारायण द्विवेदी, इन पर वेद प्रकाश द्विवेदी और एम एम पानसेरिया का आलेख है। तपस्वी नंदी काव्यशास्त्र के गहरे अध्येता, गहन अध्येता रहे हैं और बड़ा योगदान उनका है नाट्यशास्त्र और काव्यशास्त्र के अध्ययन में। डॉक्टर वसंत कुमार भट्ट जो कि उतने ही योग्य उनके उत्तराधिकारी हैं और बहुत शीर्षस्थ विद्वानों में से इस समय हैं संस्कृत के। उन्होंने तपस्वी नंदी के बारे में लिखा है। उन्नीस सौ उनचालीस से 2005 तक आचार्य तपस्वी नंदी का जीवन काल है। डॉक्टर नारायण कंसारा, जिनका की जीवन काल 1932 से 2020 तक है, मणिभाई प्रजापति ने उन पर आलेख लिखा है। डॉक्टर प्रताप राय मोदी अठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ इक्यासी, अठारह सौ अंठानवे से उन्नीस सौ इक्यासी, उन पर वसंत राय परीख का आलेख है। बलदेवानंद सागर पर हिंदी में लेख हैं श्रीमती शालिनी सागर और श्री हेमंत जोशी का। पंडित बालकृष्ण पंचोली, जिनका की जीवन काल 1910 से उन्नीस सौ अड़सठ है, वसंत कुमार भट्ट का ही उन पर भी लेख है। भगवती प्रसाद पंड्या जाने माने विद्वान गुजरात के रहे हैं, 1925 से 2018 तक उनका जीवन काल है। डॉक्टर मोहिनी व्यास का उन पर लेख है। डॉक्टर डॉक्टर मणिभाई ई प्रजापति, मणिभाई प्रजापति अलग हैं और डॉक्टर मणिभाई प्रजापति अलग हैं। डॉक्टर मणिभाई प्रजापति जो कनिष्ठ मणिभाई प्रजापति, जूनियर मणिभाई प्रजापति हैं, जो कि डॉक्टर नहीं हैं, उनके गुरु रहे हैं, गुरु रहे हैं। डॉक्टर मणिभाई प्रजापति जो कि हमारे बीच मौजूद हैं, उनके जीवन और कर्तृत्व पर तुलसी भाई पटेल तथा अन्य लोगों ने लिखा है। डॉक्टर रमेश बेटाई जो एलडी इंस्टीट्यूट में निदेशक रहे हैं, 1925 से 2011 तक उनका जीवन काल है, उन पर लेख है। अन्य अनेक विद्वानों पर इसी प्रकार के लेख हैं। पद्मश्री आचार्य रविंद्र नागर पर लेख है बलदेवानंद सागर का। राजेंद्र नानावटी, उन पर खूब चर्चा मेरे द्वारा पिछले व्याख्यानों में की गई है। काव्यशास्त्र में उनका अविस्मरणीय योगदान है। आख्यान और रामायण तथा महाभारत पुराणों के अध्ययन में भी उसी प्रकार से उनका उल्लेखनीय योगदान है। उन पर नीना भावनगरी ने लेख लिखा है और मणिभाई प्रजापति का राजेंद्र नानावटी जीवन व्रत अने वांग्मय भूमि इस शीर्षक से अलग से एक लेख उन पर है। डॉक्टर वसंत कुमार भट्ट जिनकी चर्चा मैंने अभी की, उन्नीस में उनका जन्म हुआ। वरिष्ठ विद्वान हैं हमारे बीच इस समय संस्कृत के डॉक्टर अमृत भोगायता ने उन पर लेख लिखा है। वसंत परीख भी जाने माने विद्वान हैं। 1933 में उनका जन्म हुआ। डॉक्टर कालिंदी परीख ने उन पर लेख लिखा है। डॉक्टर विजय पंड्या की मैंने अभी चर्चा की है। उन्नीस में उनका जन्म हुआ। डॉक्टर राजवी ओझा जो उनकी सुयोग्य शिष्या हैं, उन्होंने उन पर लेख प्रस्तुत किया है। पंडित ब्रजवल्लभ द्विवेदी पर करुणा द्विवेदी और तरुण कुमार द्विवेदी ने लेख प्रस्तुत किया है। यह हिंदी में है। डॉक्टर सुरेश चंद्र उपाध्याय इन पर डॉक्टर गिरीश जानी ने आलेख प्रस्तुत किया है। डॉक्टर सुरेश कांटावाला पर, सुरेश चंद्र कांटावाला या एस सी कांटावाला के नाम से भी विशेष रूप से वो जाने जाते हैं। 1932 से 2000 कदाचित ये मिसप्रिंट है 2021 तक उनका जीवन काल है। डॉक्टर गिरीश जानी, उन्होंने इन पर लेख लिखा है और एक और लेख उन पर भगवत प्रसाद पंड्या का है। एक और लेख उन्हीं पर मीना बहन पिनाकी प्रसाद पाठक का भी है। हरिवल्लभ भायाणी प्राकृत के विश्व विश्रुत विद्वान हैं। 1917 से 2000 तक उनका जीवन काल है। डॉक्टर रमेश ओझा का उन पर लेख है और इसी प्रकार से हंसाबेन हिंडोचा जो प्रख्यात विदुषी हैं, उन पर मणिभाई प्रजापति और मणिभाई प्रजापति, डॉक्टर मणिभाई प्रजापति तथा मणिभाई प्रजापति का लेख है। इसमें चार परिशिष्ट हैं पुस्तक के अंत में, लेखकों का परिचय दिया गया है और अन्य कुछ सूचनाएँ गुजरात के राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित विद्वानों के बारे में दी गई हैं। यह इसलिए स्वागत योग्य है कि गुजरात के संस्कृत साहित्य को, संस्कृत साहित्य के अध्ययन में गुजरात के योगदान पर बहुत महत्वपूर्ण सूचनाएँ इससे प्राप्त होती हैं और अनेक विद्वान संयोग से उनमें से कई विद्वान हमारे बीच हैं और बहुत ही सक्रिय हैं। उनके बारे में तो जानकारी प्राप्त होती ही है, लेकिन अनेक ऐसे स्वर्गीय दिवंगत, स्वर्गीय या दिवंगत विद्वानों के बारे में दुर्लभ सूचनाएँ इससे प्राप्त होती हैं, जो शोधकर्ताओं के लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं। इस प्रकार के अन्य कार्य गुजरात में कदाचित जितने हुए हैं उतने अन्य प्रांतों में नहीं हुए। Contribution of Kerala to Sanskrit literature यह डॉक्टर कुंजुनी राजा का शोध ग्रंथ है, बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है। और अलग अलग शोध ग्रंथ कतिपय हैं। राजस्थान के संस्कृत साहित्य पर प्रभाकर शास्त्री का, राजस्थान के आधुनिक संस्कृत साहित्य पर प्रभाकर शास्त्री का कार्य है। महाराष्ट्र के संस्कृत साहित्य पर इस प्रकार का कार्य है। उड़ीसा के काव्यशास्त्र के आचार्यों पर पीसी मिश्रा के द्वारा पुस्तक प्रकाशित की गई है। पर एक संगठित रूप में, सुसंबद्ध रूप में सुनियोजित रूप में इस तरह का प्रयास नहीं किया गया है। गुजरात के विद्वानों ने इस प्रकार से सुसंबद्ध रूप में सुनियोजित रूप में अधिक प्रयास किया है। गौतम भाई पटेल के भी अध्ययन और पुस्तकें इस पर पूर्व में प्रकाशित हैं। गुजरात में संस्कृत प्राकृत साहित्य में प्रदान ये ग्रंथ है डॉक्टर गौतम पटेल, डॉक्टर मणिभाई ई प्रजापति और मणिभाई प्रजापति के द्वारा संपादित 2005 में प्रकाशित हुआ था। यह कांजी भाई एम पटेल अभिनंदन ग्रंथ है। इस प्रकार के अन्य कई ग्रंथ डॉक्टर गौतम पटेल या अन्य विद्वानों के प्रयासों से गुजरात से प्रकाशित हुए। अन्य प्रांतों से इस प्रकार का प्रयास इतने व्यापक रूप में नहीं किया गया। कुछ प्रयास किए गए हैं और सबसे बड़ा प्रयास किसी एक नगर को लेकर के जो किया है वह तो काशी की सारस्वत साधना इस शीर्षक से महामहोपाध्याय गोपीनाथ कविराज का और काशी की पांडित्य परंपरा यह विशाल काय ग्रंथ पंडित बलदेव उपाध्याय का। इन ग्रंथों को देख करके, जिन ग्रंथों का मैंने गुजरात, गुजराती भाषा में, गुजरात से प्रकाशित गुजराती भाषा में प्राय लिखित, उनका मैंने उल्लेख किया है। उनके अलावा किसी एक प्रांत में ऐसा सुसंगठित प्रयास नहीं किया गया। आवश्यकता तो इस बात की थी कि एक एक नगर को लेकर के उसमें जो संस्कृत की परंपरा है, संस्कृत पांडित्य की परंपरा है और सारस्वत साधना की, साहित्य साधना की संस्कृत भाषा में जो वहाँ परंपरा है, उस पर कार्य किया जा जाता जिस प्रकार से महामहोपाध्याय गोपीनाथ कविराज ने और पंडित बलदेव उपाध्याय ने काशी पर किया। कुछ शोध प्रबंध इस प्रकार के मिलते हैं कि सागर विश्वविद्यालय में जो कार्य हुए हैं उन पर एक ग्रंथ है, सागर की सारस्वत साधना पर शोध ग्रंथ है। पर एक लंबी शोध योजना लेकर के भारत के प्रत्येक नगर में और गांव-गांव में जो संस्कृत के पंडित हुए हैं उन पर अध्ययन किया जाना चाहिए, उनकी सारस्वत साधना को सामने लाया जाना चाहिए और अलग-अलग क्षेत्रों में जो संस्कृत का साहित्य है विकसित होता रहा है वैदिक काल से लगा करके और 2023 तक के वर्ष तक, उस पर एक बड़ी शोध योजना लेकर के कार्य किया जाना चाहिए। इस प्रकार के प्रयास की आवश्यकता है और यह कोई बृहद कार्य करने के इच्छुक विद्वान एक अच्छी टीम गठित करके इस कार्य को कराएं। यह मेरा एक आह्वान है। इसकी हालांकि संभावना हो सके तो बहुत अच्छा है। मैंने भी कुछ कार्य इस तरह का किया है और आधुनिक भारत के पंडितों पर मैं कुछ वर्षों से जो कार्य करता आ रहा हूँ, वह तो शीघ्र ही प्रकाशित होगा ही। इन शब्दों के साथ मैं तीन प्रकाशनों पर जो चर्चा की गई है, उसके विमर्श को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।